नमस्कार, मैं प्रिया, धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चले जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। मुंबई के मध्य पश्चिमी और दक्षिण इलाके में आज सुबह बिजली गुल रही, जिससे शहर की लाइफलाइन माने जाने वाली लोकल ट्रेन सेवा भी प्रभावित हुई। अक्टूबर 2020 के बाद से भारत की वित्तीय राजधानी में ये पहली बार बड़ी बिजली रुकावट है। अधिकारियों ने कहा है कि ग्रिड के फेल होने से शहर के अधिकांश हिस्सों में बिजली चली गई है। किसी भी देश और राज्य की आबादी में उम्र की संरचना का महत्वपूर्ण आयाम होता है। यही वजह है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 की रिपोर्ट में आबादी में किस उम्र समूह की कितनी हिस्सेदारी है और आगे इसका क्या अनुमानित स्वरूप होने वाला है, इसका विस्तार से वर्णन किया गया है। देश और बिहार के स्तर पर घटती प्रजनन दर और साल 2011 की जनगणना के आधार पर अनुमानित आबादी और उसमें किस उम्र समूह की कितनी हिस्सेदारी होगी, इसे विस्तार से दर्शाया गया है। रिपोर्ट बताती है कि साल 2036 तक बिहार में पंद्रह से उनसठ साल के उम्र वालों की अनुमानित संख्या नौ करोड़ अठारह लाख होगी। यूक्रेन और रूस के बीच जारी युद्ध के बीच दूसरे देश के रास्ते यूक्रेन से आने वाले भारतीय नागरिकों के लिए दिल्ली हवाई अड्डे ने संशोधित एडवाइजरी जारी की है, जिसके तहत जिन लोगों का कोरोना वैक्सीनेशन नहीं हुआ है और जिन लोगों के पास कोविड 19 की नेगेटिव रिपोर्ट नहीं है, वो लोग भी हवाई अड्डे पर आ सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और सांसद जेपी नड्डा का ट्विटर अकाउंट रविवार सुबह हैक हो गया। हालाँकि कुछ समय बाद ही इसे रिस्टोर कर लिया गया है। हैकर्स ने ट्वीट में लिखा है, सॉरी, मेरा अकाउंट हैक हो गया है, यहाँ रूस को दान करने के लिए क्योंकि उन्हें मदद की ज़रूरत है। हैकर्स ने प्रोफाइल का नाम बदलकर आईसीजी ओन्स India भी कर दिया था। अब ये ट्वीट डिलीट कर दिया गया है। किडनी प्रत्यारोपण के बाद मरीज जीवन भर निःशुल्क जरूरी और जीवन रक्षक दवा पाने के हकदार है या नहीं, इस बारे में दिल्ली हाईकोर्ट ने दिल्ली सरकार से जवाब मांगा है। कोर्ट ने किडनी प्रत्यारोपण के बाद जरूरी दवा का खर्च उठा पाने में असमर्थ दो मरीजों की तरफ से दाखिल याचिका पर विचार करते हुए यह आदेश दिया है। रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे युद्ध का चौथा दिन है। रूस और यूक्रेन के बीच हालात लगातार बिगड़ते जा रहे हैं। दोनों देश के बीच अब आमने सामने की जंग हो रही है। इस बीच यूक्रेन ने दावा किया है कि रूस ने 24 फरवरी से अब तक 14 विमान, 8 हेलीकॉप्टर, 102 टैंक, 536 बीबीएम, 15 भारी मशीन गनों और एक बीयू के मिसाइल को खो दिया है, सरकार की तरफ से बताया गया है। साथ ही क्रेमलिन में पैंतीस सौ से अधिक सैनिकों को भी खो दिया है। हालाँकि रूस द्वारा यूक्रेन पर हमले जारी रखने के कारण हजारों यूक्रेन के नागरिक ने पड़ोसी देश में शरण ली है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंच पर पहुँच गए हैं, जहाँ पर पहुँचते ही लोगों ने उनकी तालियों की गड़गड़ाहट से स्वागत किया। पीएम मोदी ने हाथ हिलाकर लोगों का अभिवादन किया। वहीं इस दौरान केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल ने संबोधन में पीएम का स्वागत किया। लंबे इंतजार के बाद आखिरकार कल यानी 28 फरवरी को Skoda auto India Skoda Slavia को लॉन्च करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। हालाँकि कल कंपनी इसका 1.0 TSI variant launch करेगी। इसके बाद 3 मार्च 2022 को 1.5 TSI variant को भारत बाजार में उतारेगी।
रूस और यूक्रेन के बीच चल रही जंग की पूरी दुनिया में चर्चा सुनने को मिल रही है। आपसी विवाद को लेकर शुरू हुए दोनों देश के बीच दुनिया के बड़े बड़े राजनेता अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। वहीं इस जंग पर फिल्मी सितारे भी अब अपनी राय देने से पीछे नहीं हट रहे हैं, जिसके तहत ही हाल ही में रूस और यूक्रेन की जंग पर अब सलमान खान की कथित गर्लफ्रेंड सिंगर यूलिया वंतूर ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। यूलिया वंतूर रोमानिया की रहने वाली है। उन्होंने इस जंग में यूक्रेन का सपोर्ट किया है और रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की आलोचना की है। हिमाचल प्रदेश में पाँच दिन से लगातार बारिश और हिमपात से ऊपरी क्षेत्र में जनजीवन बेहाल है। वहीं आईटीबीपी के हिमवीर सीमावर्ती क्षेत्र में भारी बर्फ और माइनस बीस डिग्री सेल्सियस तापमान में भी गश्त कर रहे हैं। आईटीबीपी के हिमवीर कई फीट बर्फ के बीच सीमावर्ती क्षेत्र में देश की सुरक्षा में तैनात है। लाहौल स्पीति और के समुद्रों ने चौदह हजार फीट की ऊंचाई पर गश्त करते हुए जवानों का आईटीबीपी ने एक वीडियो भी शेयर किया है। इतनी ऊंचाई पर माइनस बीस डिग्री तापमान में भी जवानों के हौसले पूरी तरह से बुलंद है। फरवरी के अंतिम रविवार को प्रधानमंत्री मोदी ने रेडियो कार्यक्रम मन की बात के जरिए लोगों को संबोधित किया। अपने संबोधन में उन्होंने देश की धरोहर की बात कही है। पीएम मोदी ने कहा कि इस महीने भारत इटली से अपनी बहुमूल्य धरोहर लाने में सफल हुआ है। उन्होंने कहा कि अथक प्रयास से अवलोकितेश्वर पद्मपाणि की करीब हजार साल पुरानी प्रतिमा इटली से वापस लाई गई है। कुछ साल पहले ये बिहार के गया से चोरी हो गई थी। राजधानी दिल्ली में जनवरी के बाद अब फरवरी में भी बारिश का रिकॉर्ड टूट गया है। शुक्रवार की रात दिल्ली के ज्यादातर हिस्सों में तेज हवा के साथ बारिश और ओलावृष्टि हुई। इसके साथ ही दिल्ली की मानक वेधशाला सफदरजंग में भी अब तक फरवरी महीने में अट्ठाईस दशमलव सात मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की जा चुकी है। ये वर्ष 2014 के फरवरी महीने के बाद सबसे ज्यादा है। कोविड संक्रमण के मामले में गिरावट को देखते हुए सभी प्रतिबंधों में ढील देने के साथ ही दिल्ली मेट्रो ने सोमवार से ट्रेन में यात्रियों को खड़े होकर यात्रा करने की अनुमति दे दी है। दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की शुक्रवार को हुई बैठक में यह निर्णय लिया गया है। सोमवार से सभी प्रतिबंध हटा दिए गए हैं। मास्क नहीं पहनने पर जुर्माने की राशि दो हजार रुपए से घटाकर पांच सौ रुपए कर दी गई है और दिल्ली के स्कूलों में एक अप्रैल से नियमित कक्षाएं बहाल कर दी जाएंगी। देश में बीते दिन कोरोना के दस हजार दो सौ तिहत्तर नए मामले सामने आए हैं और दो सौ तैंतालीस मरीजों की जान गई है। इस दौरान बीस हजार चार सौ उनचालीस लोग रिकवर हुए, जिससे अब तक ठीक होने वालों की संख्या बढ़कर चार करोड़ बाईस लाख नब्बे हजार नौ सौ इक्कीस हो गई है। फिलहाल एक लाख ग्यारह हजार चार सौ बहत्तर एक्टिव केस है, जिसकी दर शून्य दशमलव दो छह प्रतिशत है। इस समय देश में डेली पॉजिटिविटी रेट एक दशमलव शून्य शून्य प्रतिशत है और वीकली पॉजिटिविटी रेट एक दशमलव दो छह प्रतिशत है। शनिवार को देश भर में दस लाख बाईस हजार दो सौ चार कोरोना टेस्ट हुए। अब तक छिहत्तर दशमलव छह सात करोड़ टेस्ट हो चुके हैं। कर्नाटक में हिजाब विवाद के बीच उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने शनिवार को कहा कि अनावश्यक विवादों को प्रोत्साहित नहीं किया जाना चाहिए और छात्र स्कूल की यूनिफॉर्म द्वारा निर्देशित होने चाहिए। नायडू ने बेंगलुरु में एक निजी स्कूल में इंडोर स्पोर्ट्स एरिना और लैटरली का उद्घाटन करने के बाद कहा कि कर्नाटक में जारी विवाद की तरह ही अनावश्यक विवादों को प्रोत्साहित नहीं किया जाना चाहिए। एक स्कूल में आप सभी स्कूल की यूनिफॉर्म द्वारा निर्देशित होते हैं, चाहे वो कोई भी यूनिफॉर्म हो।
इन दिनों reality show smart Jodi television की दुनिया में हॉट टॉपिक बना हुआ है। ये एक सेलिब्रिटी शो है जिसमें टीवी के कई सितारे भाग लेते नजर आ रहे हैं। खबरों के मुताबिक इस सेलेब टीवी शो में सबसे high paid star couple Ankita और विकी जैन को माना जा रहा था, लेकिन ऐसा नहीं है। रिपोर्ट के मुताबिक भाग्यश्री और हिमालय इस शो में सबसे ज्यादा फीस चार्ज कर रहे हैं। खबरों के मुताबिक ये कपल एक स्मार्ट जोड़ी के एक एपिसोड के लिए 10 लाख रुपए चार्ज कर रहे हैं। त्रिपुरा के अगरतला शहर में सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी और विपक्षी पार्टी कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के बीच शनिवार को झड़प हो गई। इस घटना के बाद त्रिपुरा प्रशासन ने अगरतला के कुछ हिस्सों में सीआरपीसी की धारा 144 के तहत प्रतिबंध लगा दिया है। झड़प की घटना के बाद मुख्यमंत्री विप्लव कुमार देव के विधानसभा क्षेत्र बन्ना बन मालीपुर में भारी सुरक्षा देखी गई। झड़प में कांग्रेस नेता सुदीप रॉय बर्मन सहित कई पार्टी कार्यकर्ता घायल हो गए हैं। Global crypto currency market capitalisation पिछले 24 घंटे में दो दशमलव आठ तीन फीसदी की गिरावट के साथ एक दशमलव सात पाँच ट्रिलियन डॉलर पर पहुंच गया है, जबकि ट्रेडिंग वॉल्यूम समान अवधि के दौरान करीब उनतीस दशमलव पाँच पाँच फीसदी गिरकर अड़सठ दशमलव एक आठ अरब डॉलर हो गया है। पिछले 24 घंटे के दौरान डिसेंट्रलाइज्ड फाइनेंस में कुल वॉल्यूम ग्यारह दशमलव शून्य दो अरब डॉलर पर रहा, जो 24 घंटे की क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग वॉल्यूम का करीब सोलह दशमलव एक छह फीसदी है। वहीं स्टेबल कॉइन्स में कुल वॉल्यूम तिरपन दशमलव चार एक अरब डॉलर पर मौजूद है, जो 24 घंटे की कुल क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग वॉल्यूम के करीब अठहत्तर दशमलव तीन चार फीसदी पर मौजूद है। आईपीओ लाने की तैयारी में जुटी केंद्र सरकार ने भारतीय जीवन बीमा निगम में स्वचालित मार्ग से 20 फीसदी तक फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की अनुमति दे दी है। सरकार के इस कदम से देश की सबसे बड़ी बीमा कंपनी के विनिवेश में आसानी होगी। एलआईसी का आईपीओ अगले कुछ महीने में आ सकता है। इस आईपीओ में कुछ हिस्सा पॉलिसी धारकों के लिए रिजर्व होगा। पीएम नरेंद्र मोदी ने किली पॉल को लेकर अपनी बात कही है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज मन की बात कार्यक्रम में बॉलीवुड के मशहूर हिंदी गानों को गुनगुनाकर वीडियो बनाने वाले तंजानिया के सोशल मीडिया स्टार भाई बहन किली पॉल और नीमा पॉल की तारीफ की है। पीएम मोदी ने कहा है कि दोनों के अंदर भारतीय संगीत को लेकर एक जुनून है, एक दीवानगी है और इसी वजह से वो काफी लोकप्रिय हैं। राज्य महिला आयोग ने मुंबई पुलिस को लिखित शिकायत दी है, जिसके बाद दिशा सालियान की मां का कहने पर केंद्रीय मंत्री नारायण राणे और उनके बेटे नितेश राणे पर केस दर्ज किया गया है। मुंबई के मालवानी पुलिस स्टेशन में राणे के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। राणे और उनके बेटे के खिलाफ दिशा सालियान की मां ने केस दर्ज करवाया है। दिशा की मां का आरोप है कि राजनेताओं द्वारा उनके बेटी को बदनाम किया गया है। भारत और श्रीलंका के बीच तीन टी ट्वेंटी मैच की सीरीज का दूसरा मुकाबला धर्मशाला में खेला गया। यहाँ मौसम बेहद ठंडा बना हुआ है। ऐसे में मैच के दौरान रोहित शर्मा ने ठंड को दूर भगाने के लिए कॉफी का सहारा लिया। जब कॉफी पीते पीते उनकी नजर कैमरामैन पर गई तो उन्होंने कैमरामैन को भी कॉफी ऑफर कर डाला। बीसीसीआई ने इस वीडियो को ट्विटर पर पोस्ट किया है।
यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की ने पूरी दुनिया में एक वैश्विक नेता बनकर उभरे भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से युद्ध को रोकने के लिए समर्थन मांगा है। पीएमओ द्वारा जारी की गई जानकारी में बताया गया है कि राष्ट्रपति जेलेंस्की ने प्रधानमंत्री मोदी को यूक्रेन में जारी संघर्ष की स्थिति के बारे में विस्तार से जानकारी दी। प्रधानमंत्री मोदी ने जारी संघर्ष के कारण जानमाल के नुकसान पर गहरा दुख व्यक्त किया है। दिल्ली विश्वविद्यालय के अंठानवे दीक्षांत समारोह में शनिवार को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह शामिल हुए। रक्षा मंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि जीवन में मर्यादाओं का होना आवश्यक है। हमें बड़े मन के ऋषि मुनि ने कहा था कि whole world is my family. छोटे मन के लोग ऐसा नहीं कह सकते। बड़े मन के लोग हमारे भारत में हैं, छोटे मन के तो नौ ग्यारह को अंजाम देते हैं। अमेरिका में टावर गिरा देते हैं, अमेरिका में ही ट्रेनिंग की है और वहां जाकर ऐसा करते हैं। भारतीय में मोटापे को लेकर के बढ़ती चिंता के बीच नीति आयोग अधिक चीनी, वसा और नमक वाले खाद्य पदार्थ पर कालाधन और front of the pack labelling जैसे कदम उठाने के प्रस्ताव पर विचार कर रहा है। Front of the pack labelling से उपभोक्ताओं को अधिक चीनी, नमक और वसा वाले उत्पादों को पहचानने में मदद मिलती है। यूपी विधानसभा चुनाव 2022 के पांचवें चरण में अयोध्या सदर विधानसभा सीट पर भी मतदान हुआ। इस सीट पर भाजपा के वेद प्रकाश गुप्ता और समाजवादी पार्टी के तेज नारायण पांडे पवन के बीच कड़ी टक्कर देखी गई। मताधिकार का प्रयोग करने के बाद यहां के वरिष्ठ संतों ने सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव पर जमकर निशाना साधा। हनुमानगढ़ी के महंत राजू दास ने ईटीवी भारत से बातचीत के दौरान सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव को कालनेमी और गिरगिट बताया। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 में जिन्ना के बाद अब अफजल और जाकिर नाइक का जिन्न बाहर आ गया है। शनिवार को चंदौली दौरे पर पहुंचे भाजपा सांसद ब्रजभूषण शरण सिंह ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि जो भी भारत के टुकड़े करने की बात करेगा उसे घर में घुसकर मारेंगे। इस दौरान भाजपा सांसद ने मुस्लिम समुदाय को भी आड़े हाथों लिया। पाकिस्तान स्थित आतंकवादी संगठन मुख्य रूप से लश्कर ए तैयबा, LET, Harkat ul Mujahideen, HUM, Hizb ut Tahrir, HUT, Jammu Kashmir, Andhra Pradesh, Kerala और तमिलनाडु में अल्पसंख्यक समुदाय के भोले भाले युवाओं की भर्ती करने की कोशिश कर रहा है। ये दावा भारत की राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए ने किया है। इस संबंध में नई दिल्ली स्थित एनआईए मुख्यालय के एक वरिष्ठ अधिकारी ने ईटीवी भारत को बताया है कि एजेंसी ने इस मामले को लेकर अपनी सभी शाखा को अलर्ट कर दिया है। महाराष्ट्र के पुणे पुलिस ने कथित अवैध फोन टैपिंग मामले में आईपीएस अधिकारी रश्मि शुक्ला के खिलाफ एफआईआर दर्ज किया है। न्यूज एजेंसी एएनआई की रिपोर्ट के मुताबिक फोन टैपिंग केस में पुलिस ने पुणे की पूर्व पुलिस आयुक्त रश्मि शुक्ला के खिलाफ ही इंडियन टेलीग्राफ एक्ट की धारा 26 के तहत प्राथमिकी दर्ज करवाई है। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस के सबसे बड़े नेता फारूक अब्दुल्ला ने परिसीमन आयोग पर गंभीर आरोप लगाया है। फारूक अब्दुल्ला ने कहा है कि परिसीमन आयोग ने भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में काम किया है। जम्मू कश्मीर के राज्य के दर्जे को पुनर्बहाल करने के लिए परिसीमन का काम चल रहा है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है कुश कुमार यादव, महासेठ माइकल, प्रिया यादव ऑफिशियल, सोनाली सिंह, जितेंद्र ठाकुर, सतीश मिश्रा, नुन्नू कुमार, मुन्ना कुमार, महासेठ माइकल, जितेंद्र कुमार, जबीर आलम, उमेश राव, निर्मला प्रसाद। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहें। जिन भी यूजर का जवाब हमें अच्छा लगेगा हम हर दिन वीडियो के अंत में उनका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है।
आपके अनुसार देश भर में कोरोना के मामलों में आ रही गिरावट के मद्देनजर क्या सभी राज्यों को अपने यहाँ लगाए गए प्रतिबंध को हटा देना चाहिए या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।